आज इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं ऑनलाइन अर्निंग के बारे में थूरू ओल्लिम ट्रेट प्लैटफर्म ट्रेडिंग की जाए कैसे लो एमोंट के साथ ट्रेड किया जाए ताकि रिस्क हो जैसे के आप जानते हैं आज के टाइम पर ऑनलाइन एर्निंग एक बहुत ही कॉमन चीज हो चुकी है हर कोई ऑनलाइन करता है गाइस इन ओनली इंडिया गाइस more than million people are earning through online क्योंकि आप जाते हैं online earning के बहुत से तरीके होते हैं blogging जैसे video blogging हो गया website blogging हो गया affiliate marketing drop shipping online reselling हो गया freelancing हो गया ऐसी बहुत से तरीके होते हैं गाइस online कमाने के लिए हमने बहुत से videos बनाए भी अब तक आपने देखे होंगे तो यह सब तो एक तरफ होगे और और एक तरफ internet पे ही कुछ ऐसे platforms होते हैं जहां पे आपको assured earning होती है लेकिन यहां आपको investment की जरुरत पड़ती है basically paid platform you can say जहां पे आपको instant earning भी मिलती है जैसे की trading platform हो गया जिसके बार में आज हम बात करने वाले है all in trade ओके तो all in trade एक ऐसे platform है guys जहां पे आप basically binary trading करेंगे binary trading मतलब for example एक asset है उसके उपर आप एक prediction लगाओगे कि इसका price for a next duration of 1 minute या 5 minute बढ़ेगा या घटेगा for example एक asset लेते है gold तो gold का press next 5 minutes में बढ़ेगा या कम होगा तो ये आप यहाँ basically select करेंगे up या down और अगर after that 5 minutes आपका prediction सही निकलता है तो आपने जितना trade किया है उसको increment करके आपको as a return मिलेगा तुरंत 5 minutes के under और अगर आपका prediction wrong हो गया तो आपने जितना यहाँ trade किया उतना आपके wallet से deduct हो जाता है ओके तो यह basically concept है यहाँ all in trade का तो इस video में हम यही बात करने वाले है guys तो first of all बात करते है कि यहाँ risk involvement कितना है तो yes guys यहाँ risk involved है 50-50% है क्योंकि यह totally depend करता है आपके predictions पे अगर prediction सही हो गया तो आपका money increment हो गता आता है नहीं तो decrement हो जाता है तो risk है of course फिर भी मेरा suggestion यही रहेगा आप भले $10 यहाँ पे deposit करिए या $100 deposit करिए लेकिन trading करते time कम से कम amount पे trading करिए for example $1 या $2 या at max $5 का ही trading करिए क्योंकि अगर आप win होते है तो आपको double मिल जाता है नहीं तो जो इतना आपने लगाया है उतना अप घड जाता है तो उतना risk नह गया $2 आ गया तो आप यह सोचते है कि क्यों ना हम $50 लगा दे ताकि $100 आ जाएगा अगर सोच लिजी आपका prediction निकला जो $50 आपने लगाए थे फूरे चले जाएंगे तो मेरा suggestion यह रहेगा कम से कम trade करिए ओके इवन मैं इस वीडियो में वही दिखाने वाला हूं आपको तो यह तो हो गया risk involvement के बारे में next बात करते है legality तो इंडिया में guys online trading 100% legal है और not only that olim trade एक ऐसा application है जिसको 10 million से जाधा लोगों ने डाउनलोड किया है play store alone ओके वो छोड़के direct browser में भी use करने वाले millions लोग है और app store के भी millions डाउनलोड है तो कोई भी tension नहीं है guys कोई fraud वाला case नहीं यहां पर क्योंकि यहां आप होके invest करते हैं आपके मर्दी से और depending on your performance you will win amount here and the best thing is आप money को withdraw कर सकते हैं directly अपने bank account को Indian bank accounts को तो यह सब बात हो गया एक overview के बारे में तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ All Im Trade के platform पे मैंने सभी links description में दे दिया है guys वो चाहिए website का हो browser पे आप चाहिए तो All Im Trade को browse कर सकते हैं नहीं तो उनका application download कर सकते हैं इवन आपके पास अगर Apple phone है तो Apple का iOS application भी है तो all the links आरे in description guys and before that मैं आपसे request करता हूँ कि अगर यह वीडियो में information आपको सही लगे तो please वी दोस्तों के साथ और सब्सक्राब करें हमारी चैनल को ऐसे वीडियो के बारे में जानने के लिए तो अभी हम चलते ओल्म ट्रेड पे सो गाइस मैंने application की link description में दे दी है वो आपको directly प्ले स्टोर पर लेके जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं पर ओलिम ट्रेड ऑनलें ट पूचा जाएगा यहां पर आप सिंपली अपना email ID डालिए पास्वर्ट एंटर करिए और यहां पर currency चूज करिए USD या EUROS तो मैं USD सेलेट करूंगा और सिंपली रजिस्टर पर क्लिक करिए आप Facebook या Google से भी यहां login कर सकते हैं मेरा account already है तो मैं quickly login कर लेता हूं यहां पर त तो अफ लेफ्ट कॉर्णर पर आप देख सकते है live account उस पर क्लिक करिए और उसकी नीचे आपको demo account लिखा हुआ दिखेगा so for the first time as a training मैं आपको suggest करता हूं कि आप demo account को use करके यहां trade करके देखिए कैसे करना होता है कैसे चलता है जिससे आपको एक knowledge मिल जाएगी demo account में भी आपको बहुत सारे assets मिल जाएंगे यहां पर यहां euros versus usd पर क्लिक करिए और यहां जाके आप बहुत सारे assets देख सकते है गाईस trending assets यहां दिखाए देंगे और नीचे सब indices crypto assets currencies आप देख सकते है commodities stocks अलग-अलग company के तो सब कुछ यहां आपको मिलेगा guys as a demo आप यहां पर trade कर सकते है जिससे आपको अच्छी knowledge मिलेगी और उसके बाद आप live account पर जाके real money के साथ यहां trading शुरू कर सकते है तो चलिए मैं दिखाता हूँ कैसे करना है तो मैं live account पर जाता हूँ और आप जैसे कि देख सकते है currently मेरे पास 384.78 है तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहां पर deposit कैसे करना है money add कैसे करना है उसके लिए आप simply deposit बटम पर क्लिक करेंगे right top side आप देख सकते है और यहां deposit करने के लिए बहुत सारे ways है आप देख सकते है वीजा, bank transfer, then internet banking and electronic payment options also available, skrill, bitcoin etc. तो यहां सबसे highest recommended होता है वीजा क्योंकि वीजा में आपको यहां पर bonus मिलता है गाईस for example जैसे आप देख सकते है 30 dollars अगर आप यहां पर deposit करेंगे तो आपको extra 1.50 dollar मिलेगा, 100 dollar deposit करेंगे तो आपको extra 10 dollars मिलेगा, तो इस तरह guys जितना जादा आप deposit करेंगे उतना जादा आपको यहां पर deposit bonus मिलता है कम से कम आपको यहां पर 10 dollars का deposit करना होता है जैसे का आप देख सकते हैं, simply click on deposit button और payment gateway तुर आपका payment successful हो जाएगा, तो एक बार आपका deposit successful होने के बाद आप यहां trading शुरू कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहां left side top में आपके balance दिखाए देगा, उसके नी करना है, तो बहुत सारे options हैं यहां पर indices है, cryptocurrencies है, currencies है, commodities है, stocks है, and in my personal experience, सबसे जाधा यहां profitability आपको currencies में मिलता है, आप देख से तो और currencies में आप देख सकते, EUR versus USD पर 82% है, तो हम वही select करेंगे, तो आप देख सकते, यहां पर यह रहा graph, current पर चल रहा है 1.083, तो आपको first of all क्या करना है, कि यहां duration set करना है, कि आप कितना duration तक trade करना चाहेंगे, currently 1 minute है, आप 2 minute कर सकते, 3 minute कर सकते, तो हम 1 minute पर ही करेंगे, और मेरा suggestion भी यही रहेगा, 1 minute पर ही करिए, और मैं trade करने जा रहा हूं, $3 के लिए, तो हमेशा आप 1 minute का wait करिए, ज़रा observe करिए कि price क्या हो करना है, ups and downs को, मुझे भी लगता है कि यह नीचे जा सकता है, next 1 minute में, तो मैं यहां पर down पर क्लिक करता हूं, red button पर, profit होगा मुझे $2.46, means $3 मैंने invest किया है, और $2.46 as a profit मिलेगा, totally more income होगा, $5.46 इस trade का guys, तो देखते हैं, आप जहां देख सकते हैं, 2 points है, 2 red dots है guys, पहला red dot है, जहां मैंने trade को set किया, और दूसरा red dot दिखाता है, 1 minute का, जहां पर आपका trade end होगा, wait करते हैं, देखते हैं, क्या होता है, अगर यह graph after 1 minute नीचे रहेगा, तो मुझे $2.46 का profit होगा, so let's see, आप मेरा balance भी देख सकते है guys, on left corner, $381 है currently, क्योंकि $3 already trade amount में गया है, so yes, and yes guys, 1 minute हो चुका है, और price down ही रहा, so इस वज़ा से, हमने successfully trade में profit बना लिया है, आप देख सकते है, the trade, EUR versus USD is closed, with the profit of $2.46, on top आप देख सकते है guys, और मेरा balance देख सकते है, $381 था, $387.24 हो चुका है, so अब देख सकते है, बस एक minute में मैंने $2.6 as a profit कमा लिया है, तो basically ऐसे चलता है guys, आपको market बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ study करनी होती है, उसके बाद ही trade करना है, आपको मैं और एक example दिखाता हूँ, अभी मैं दूसरा option select करूँगा, हम जाएंगे crypto assets पे, crypto में हम select करेंगे Ethereum classic, यहाँ 80% profitability है, तो देखते हैं यहाँ क्या होता है, लेकिन let's see, तो आप देख सकते है current price 11.77 है, और मैंने जैसे observe किया है price down होते जा रहा है, तो इसलिए मैं और एक बार यहाँ down के लिए ही poll करूँगा, so आप देख सकते है 2.40 dollars मेरा profit रहे गया यहाँ पे, so मैंने set कर दिया है, आप देख सकते है, तो एगर आप next dot तक जाके stop हो जाएगा, अगर वहाँ पे price down ही रहता है, तो मेरा profit है, तो कि देख सकते है price उपर जा रहा है, let's see what happens, and मेरा current balance आप देख सकते है guys, left side corner पे 384 dollars है, and yes, इस बार भी price डाउन ही रहा guys, मेरा prediction सही निकला है, देख सकते है आप, और इसके साथ मुझे 2.40 dollars का profit हो चुका है, आ So yes guys, अभी आप देख सकते है, मेरा balance 389 dollars हो चुका है, तो कुछ इस तरह guys, आपको यहाँ trade करना है, यह basically option trading है, अभी हम आपको दिखाते है, forex trading कैसे करना है यहाँ पे, यहाँ पे आपको again assets मिलेंगे, indices, crypto, currencies, commodities, तो हम currencies में इसको लेते है, GBPCHF, और यहाँ basically आपको buy and sell करना है guys, एक particular rates पे आप यहाँ buy करेंगे, और जैसे आपको लगेगा कि profit हो सकता है, आप sell कर सकते है, और time आप right side top corner पे आप देख सकते है, वहाँ जाके set कर सकते है, तो मैंने भी buy कर लिया देख सकते है, 3 dollars, चाहे तो आप sell भी कर सकते है, multiple trades at a time, यहाँ पे open कर सकते हैं, और in case अगर आपको लगता है कि आपको loss होने वाला है, उस time पे आप क्या करेंगे कि trades tap पे जाएंगे, आप यहाँ देख सकते है, second tap पे, वहाँ जाके जो भी trade आपको close करना है, उस पे click करेंगे, और यहाँ पे simple click करेंगे close, क्या होगा कि आपको इतना amount deduct हो जाएगा, देख सकते आप यूज करेंगे, all in trade platform को, और आपको जब भी लगे कि आपको amount withdraw करना है, अपने bank में या कहीं पे भी, तब आप जाएंगे यहाँ more section पे और वहाँ पे आप देख सकते है, withdraw option है, उस पे click करिए, और यहाँ पे आपको amount enter करना है, कि कितना आप withdraw करना चाहते है, और simply within, औ और एक withdraw tab आएगा यहाँ पे, उसको click करते ही, within 24 hours आपको अपना amount मिल जाएगा, जहां से भी आपने deposit किया था, for example, आपने credit card से deposit किया था, तो आपको credit card के account में आ जाएगा guys, अगर bank transfer किया था, तो bank transfer ही हो जाएगा, यहाँ आप सब कुछ पढ़ सकते है, how do you withdraw money, and all in trade 24 7 support provide क करता है guys, उसके लिए आपको यहाँ help section पे जाना है, और आप देख सकते है, client support, assistant, everything is available here, and कुछ trading के related education videos भी है यहाँ पे, आप अगर client support पे click करते है, तो आपको एक 12 free number मिलेगा, यहाँ पे, email ID मिलेगा, जहाँ पे आप कोई भी question पूछ सकते है, और आपको instant support मिल जाएगा, So guys, कुछ इस तर यूज़ करना है, OlumTrade platform को, I hope कि आपको सब कुछ समझाया होगा, comment section में जरूर बताएगा कि कैसा लगा वीडियो, क्या आपका opinion है OlumTrade के बारे में, और अच्छा लगा तो वीडियो को like जरूर करिए, share करिए, और subscribe करिए हमारे channel को, ऐसे ही videos के लिए, thanks for watching Take care, bye, have a good day, Jain